हैलो बच्चों, कैसे हो? बढ़िया? आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया। तो देखो बच्चों, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है। आज है हमारे पास bsc 1st semester का वीडियो नंबर 85, या फिर हम कह सकते हैं कि ये पांचवें चैप्टर का 12वां वीडियो है। और इससे पहले 84 वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे और कुछ समय बाद आई बटन में लिंक भी आ जाएगा, जहां आप बीएससी के फर्स्ट सेमेस्टर के केमिस्ट्री के सभी वीडियोस को देख सकते हो, समझ सकते हो और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हो, जो एग्ज़ाम में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। इसी के साथ साथ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ नोट्स का लिंक भी मिल जाएगा और आप पीडीएफ नोट्स के लिए टेलीग्राम पर भी सर्च कर सकते हो kmd Saharanpur। तो देखते हैं आज का हमारा टारगेट क्या है। आज बेटे हमारे पास है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखना, importance of energy in mechanism of reactions, या फिर हम कह सकते हैं कि अभिक्रियाओं की क्रियाविधि में ऊर्जा का महत्व। तो जो अभिक्रियाएं होती हैं, रिएक्शंस होती हैं, उनका जब हम मैकेनिज्म स्टडी करते हैं, उनकी क्रियाविधि का अध्ययन करते हैं, तो उसके दौरान जो एनर्जी चेंजेस होते हैं, ऊर्जा में जो परिवर्तन होता है, उसकी क्या इंपॉर्टेंस है। यानी हमें किसी भी रिएक्शन को पढ़ते समय ऊर्जा को किस किस रेस्पेक्ट में, किस किस लिहाज में ज़रूर समझना चाहिए, जिससे हम रिएक्शन का नेचर, रिएक्शन का रेट और रिएक्शन के बारे में अच्छी तरीके से पूरी जानकारी प्राप्त कर सकें। तो इस टॉपिक को हमें चार स्टेप में पढ़ना है, चार चीज़ों के ऊपर हमें फोकस करना है। सबसे पहले हमें ध्यान रखना है importance of energy in a reaction. तो किसी भी रिएक्शन में एनर्जी का क्या इंपॉर्टेंस होता है, इसके बारे में सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे नेचर ऑफ ए रिएक्शन, किसी रिएक्शन का नेचर क्या होता है और हम किस तरीके से एनर्जी के बेस पर रिएक्शन के नेचर को डिटरमाइन कर सकते हैं, ठीक है, उसके बारे में बात करेंगे। और फिर हम थोड़ा सा बात करेंगे एनर्जी को लेते हुए कॉलिजन थ्योरी की। कॉलिजन थ्योरी को हिंदी में कहते हैं संघट सिद्धांत यानी टक्कर सिद्धांत। तो कॉलिजन थ्योरी के बारे में भी हम एनर्जी के लिहाज में बहुत सारी बातें इस टॉपिक में करेंगे। उसके बाद जो फोर्थ वन है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, चौथे नंबर पर जो हमारा फोकस रहेगा वो रहेगा एनर्जी डायग्राम पर। Energy diagram of two step reactions. जो रिएक्शन दो स्टेप में कंप्लीट होती हैं उनमें इंटरमीडिएट बनता है और उन रिएक्शंस का हमें डिस्कस करना है एनर्जी डायग्राम। तो तीन तरह के एनर्जी डायग्राम भी हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलो बच्चों, जल्दी से आज की पढ़ाई शुरू करते हैं।
तो बेटे हमारा जो आज का टॉपिक है उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि हमने चार पॉइंट में इस टॉपिक को डिवाइड किया है, चार हिस्सों में इस टॉपिक को डिवाइड किया है। और हम सबसे पहला पार्ट यहाँ से स्टार्ट करेंगे। आपको सिर्फ हर एक बात को बिल्कुल ध्यान से समझना है। जैसे कि हमारा हेडिंग है, आप हेडिंग लिख लो पहले, वीडियो को पॉज करो और हेडिंग लिखो। सबसे पहले साफ साफ राइटिंग में लिखना है आपको, क्योंकि जैसा लिखने की आदत आपको होगी वैसा ही आप लिखोगे एग्जाम में भी। इसलिए अपने नोट्स जो हैं बनाने की हाथ से ही आदत रखा करो और साफ साफ लिखने की कोशिश करा करो हमेशा। यदि आप रफ कॉपी में भी लिखते हो तो भी साफ साफ ही लिखा करो, जिससे आपकी आदत अच्छी बनी रहे और एग्ज़ाम में आप अच्छा लिख कर आ सको। तो हमें हेडिंग लिखो पहले, सबसे पहले वीडियो को पॉज करो और हेडिंग लिखो, importance of energy in mechanism of reaction, या अभिक्रियाओं की क्रियाविधि में ऊर्जा का महत्व। जल्दी से हेडिंग लिखो वीडियो को पॉज करके। लिख लिया बेटे? तो देखो मैं बताता हूँ आपको क्या इंपॉर्टेंस होता है। देखो सबसे पहली बात, मान लो आपको किसी भी रिएक्शन का नेचर चेक करना है या फिर किसी भी रिएक्शन का रेट चेक करना है। नेचर का मतलब वो कैसा नेचर दिखाता है, कैसी उसकी प्रकृति है। हम एनर्जी के लिहाज में प्रकृति की बात कर रहे हैं सिर्फ, कि क्या उस रिएक्शन में ऊर्जा निकलती है बाहर, यानी ऊष्मा निकलती है, क्या उस रिएक्शन में ऊष्मा अवशोषित होती है यानी एनर्जी एब्जॉर्ब होती है, क्या उस रिएक्शन में ना तो एनर्जी निकलती है ना तो एब्जॉर्ब होती है। तो ये है जो हम नेचर की बात कर रहे हैं। नेचर का मतलब है in the respect of energy changes. तो किसी भी रिएक्शन का नेचर जो है या किसी भी रिएक्शन का रेट, कि रिएक्शन कब तेज चलेगी, रेट का मतलब दर, वेग, अभिक्रिया का वेग जिसे आप कहते हो, तो वो भी निर्भर करता है कि अभिक्रिया में, रिएक्शन में एनर्जी चेंजेस किस तरीके से हो रहे हैं, ऊर्जा का परिवर्तन किस तरीके से हो रहा है। तो यहाँ हमें सबसे पहला पॉइंट जो एग्जाम में लिख कर आना है इस टॉपिक में, यदि ये क्वेश्चन एग्जाम में आया, आपको लिखना है किसी, मेरे साथ साथ लिखा करो, किसी रिएक्शन का नेचर, किसी रिएक्शन का नेचर और रेट, रेट का मतलब अभिक्रिया की दर या अभिक्रिया का वेग, किसी रिएक्शन का नेचर और रेट उस रिएक्शन में होने वाले, उस रिएक्शन में होने वाले एनर्जी, उस रिएक्शन में होने वाले एनर्जी चेंज पर डिपेंड करते हैं, डिपेंड करते हैं। तो आपके पास कोई भी रिएक्शन है और आप देखना चाहते हो कि उस रिएक्शन का नेचर कैसा है, तो या फिर उस रिएक्शन का रेट कैसा है, क्या उस रिएक्शन का स्पीड फास्ट है, रेट का मतलब स्पीड कह सकते हो आप, अभिक्रिया का वेग उसका फास्ट है या स्लो है। तो आपको देखना होगा कि उस रिएक्शन में एनर्जी किस तरीके से बदल रही है, क्या उस रिएक्शन में एनर्जी रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स की एनर्जी बढ़ रही है या घट रही है, दोनों में से किसकी एनर्जी बढ़ रही है किसकी घट रही है। तो इसीलिए आपको यदि किसी भी रिएक्शन का नेचर पता करना हो या किसी भी रिएक्शन का रेट पता करना हो तो आपको एनर्जी चेंज तो देखना ही पड़ेगा। इसलिए हम कहते हैं कि एनर्जी किसी भी रिएक्शन की स्टडी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो यहाँ हम लिखेंगे इसलिए किसी, इसलिए किसी रिएक्शन की स्टडी में, यानी किसी अभिक्रिया के अध्ययन में, किसी रिएक्शन की स्टडी में एनर्जी का एक इम्पोर्टेंस, एनर्जी का एक इम्पोर्टेंस होता है। तो किसी भी रिएक्शन का आपको स्टडी करना है तो आपको एनर्जी का भी उसमें एक महत्वपूर्ण स्थान उसमें होता है। एक काम करते हैं, थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज करते हैं। एनर्जी का एक महत्वपूर्ण, महत्वपूर्ण को कहते हैं इम्पोर्टेंट लिखते हैं, चलो T A N T, energy का एक इम्पोर्टेंट स्थान होता है। अब देखो सेंटेंस सही बना गया। मतलब कहने की बात यह है कि किसी रिएक्शन का नेचर और रेट उस रिएक्शन में होने वाले एनर्जी चेंजेस पर डिपेंड करता है। ठीक है, एनर्जी चेंजेस पर डिपेंड करता है।
इसलिए किसी रिएक्शन की स्टडी में एनर्जी का एक इंपॉर्टेंट स्थान होता है, इसलिए हमने यहाँ लिखा है importance of energy in mechanism of reaction. तो सबसे पहला सवाल तो ये खड़ा होता है कि हम किसी भी रिएक्शन को जब स्टडी करते हैं, किसी भी रिएक्शन के बारे में जब हम पढ़ते हैं, तो हम एनर्जी के बारे में क्यों बात करते हैं? एनर्जी का रिएक्शन के बारे में अध्ययन करते समय महत्वपूर्ण स्थान क्यों होता है? तो आप इस बात का जवाब इस तरह लिखोगे, आप लिखोगे कि किसी भी रिएक्शन के स्टडी में एनर्जी का इम्पॉर्टेंट प्लेस इसलिए होता है, ऊर्जा का महत्वपूर्ण स्थान इसलिए होता है क्योंकि ऊर्जा चेंज होती है ना जो रिएक्शन में, उससे ही हमें पता चलता है कि रिएक्शन का नेचर कैसा है या रिएक्शन का रेट कैसा है, उसी से ही हमें पता चलेगा। जल्दी से लिखो इस बात को आप अपनी कॉपी में। अब देखो, मैं एक बात बताता हूँ आपको, ध्यान से समझना। मान लो आपके पास कोई भी रिएक्शन है, यहाँ लिखो किसी रिएक्शन, किसी रिएक्शन का नेचर, मान लो कोई आपका रिएक्शन है और आप उसका नेचर पता करना चाह रहे हो। नेचर का मतलब पता क्या है यहाँ? नेचर का मतलब है एनर्जी के रेस्पेक्ट में नेचर, ऊर्जा के लिहाज में हमें उसकी प्रकृति देखनी है, ठीक है। अब ऊर्जा के लिहाज में सर प्रकृति कैसे देखनी? ऊर्जा के लिहाज में प्रकृति यानी एनर्जी के रेस्पेक्ट में नेचर का मतलब पता क्या है कि वो रिएक्शन एंडोथर्मिक है या एक्सोथर्मिक है, या कोई ऐसा रिएक्शन है कि वो एंडोथर्मिक भी नहीं है और एक्सोथर्मिक भी नहीं है, ठीक है। यानी उस रिएक्शन में ना तो एनर्जी निकलती है ना एब्जॉर्ब होती है। तो ये होता है nature in the respect of energy changes. तो हम यहाँ बात कर रहे हैं कि किसी रिएक्शन का नेचर रिएक्टेंट्स, रिएक्टेंट्स तो पता है आपको, क्रियाकारक या अभिकारक, रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स की एनर्जी, रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स की एनर्जी पर डिपेंड करता है। अब कैसे करता है ये तो समझना पड़ेगा। देखो अभी आपको सारी बातें समझ में आएंगी बहुत अच्छे तरीके से। हमने यहाँ बात करी कि किसी भी रिएक्शन का नेचर रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट की एनर्जी पर डिपेंड करता है। यदि मैं आपको कहूँ, मतलब आपके पास रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की एनर्जी है ना, तो आप रिएक्ट रिएक्शन जो है हमारा, अभिक्रिया जो है, उसका प्रकृति, उसका नेचर आप बता सकते हो बहुत आसानी से। कैसे बता सकते हो? एक काम करो, एक काम करो, लेट ऐसा मान लो energy एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट्स, मान लो कि हमारी रिएक्टेंट्स की जो एनर्जी है ना वो है ई आर, ऐसा मान लिया हमने कि हमारी जो रिएक्टेंट्स की एनर्जी है उसे हमने ई आर से डिनोट कर दिया, और एनर्जी और energy of product, energy of product यानी जो हमारे उत्पाद हैं या क्रियाफल हैं उनके एनर्जी को हम डिनोट करते हैं ई पी से। ध्यान से समझना बिल्कुल सारी बातों को। हमने यहाँ जो पॉइंट, ये वाला पॉइंट जो हम लिख रहे हैं ना, ये वाला पॉइंट, इस पे फोकस करो। इस पॉइंट में हम क्या लिख रहे हैं, इस पॉइंट में हम लिख रहे हैं कि किसी रिएक्शन का जो नेचर है वो, यहाँ कोमा लगा लो, नेचर रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स की एनर्जी पर डिपेंड करता है या रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट की एनर्जी से डिटरमाइन होता है। यदि आप रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की एनर्जी को भली भांति जानते हो तो आप रिएक्शन का नेचर बता दोगे विदाउट एनी प्रॉब्लम। तो इसलिए हमने लिखा है किसी रिएक्शन का नेचर रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स की एनर्जी पर डिपेंड करता है। मान लिया एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट्स, अभिकारकों की ऊर्जा ई आर है, और एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट, प्रोडक्ट्स की एनर्जी हमने क्या लिखी, ई पी है। तो तीन बातें हो सकती हैं। पहली बात, नंबर वन, ध्यान से समझना बिल्कुल, पहला केस क्या हो सकता है। पहला केस ये हो सकता है कि if energy of reactants is higher than energy of products, हमारे जो रिएक्टेंट्स हैं उनकी एनर्जी कम है और प्रोडक्ट की एनर्जी ज़्यादा है। ध्यान से समझना, रिएक्टेंट्स की एनर्जी क्या है, कम है और प्रोडक्ट्स की एनर्जी ज़्यादा है, तो क्या होगा, हमारे जो अभिकारक हैं उनकी एनर्जी क्या है। देखो जैसे मैं यहाँ लिख के बताता हूँ आपको कि मान लो हमारे रिएक्टेंट्स हैं वो प्रोडक्ट में बदल रहे हैं, ऐसे ही तो होती है रिएक्शन कि रिएक्टेंट्स प्रोडक्ट्स में बदलते हैं, और हम यूँ कह रहे हैं कि इनकी एनर्जी मान लो दस जूल प्रति मोल है, ऐसा हमने कह दिया कि इनका एनर्जी है रिएक्टेंट्स का टेन जूल पर मोल, और प्रोडक्ट का हमने कहा कि रिएक्टेंट्स की एनर्जी ज़्यादा है प्रोडक्ट से, प्रोडक्ट की एनर्जी से, और यहाँ हमने कह दिया कि फाइव जूल पर मोल है एनर्जी। अब समझो ध्यान से, ये वाला केस है, इस केस को चाहे आप ऐसे लिख लो, एक काम कर लो, इसे यहाँ लिख ही देते हैं हम दूसरे कलर के पेन से एक एग्जाम्पल में, जिससे आपको ज़रूरत पड़े तो आप आसानी से उसे समझ जाओ। देखो हमने कहा कि रिएक्टेंट्स की एनर्जी प्रोडक्ट की एनर्जी से ज़्यादा है, जैसे हम कह रहे हैं कि हमारे रिएक्टेंट्स बदल रहे हैं प्रोडक्ट्स में, और इनकी एनर्जी रिएक्टेंट्स की है मान लो 20 जूल पर मोल, ऐसा मैंने मान लिया वैसे ही आपको समझाने के लिए। और प्रोडक्ट्स की एनर्जी है मान लो 10 जूल पर मोल। अब मुझे एक बात बताओ, रिएक्टेंट्स की एनर्जी ज़्यादा है ना, देखो 20 जूल पर मोल, प्रोडक्ट की कम है। तो जब रिएक्शन इधर को चल रहा होगा तो आपके दिमाग में एक सवाल तो ज़रूर आता होगा। सवाल ये आता होगा कि सर 20 जूल एनर्जी 10 जूल एनर्जी में कन्वर्ट होगी, तो 10 जूल एनर्जी कहाँ गई? सवाल खड़ा होता है ना कि 10 जूल एनर्जी कहाँ गई? 20 जूल एनर्जी थी अभिकारकों के पास, और जब ये उत्पाद में बदले, प्रोडक्ट्स में चेंज हुए, तो ये 20 जूल एनर्जी 10 जूल एनर्जी में कन्वर्ट हुई, तो 10 जूल एनर्जी कहाँ गई? तो पक्की बात है कि इसके साथ 10 जूल एनर्जी निकली होगी, तो यहाँ क्यू लिख सकते हैं हम, और इसमें कह सकते हैं कि शायद ये 10 जूल एनर्जी निकली होगी, यहाँ 10 जूल पर मोल कह दो कि एक मोल का रिएक्शन हुआ, जब एक मोल रिएक्टेंट का एक मोल प्रोडक्ट में कन्वर्ट हुआ तो 20 जूल एनर्जी के दो टुकड़े हुए, 10 जूल एनर्जी तो गई उस प्रोडक्ट के पास और 10 जूल एनर्जी एटमॉस्फेयर में क्या हुई, रिलीज हुई, वातावरण में उत्सर्जित हुई। और जिस रिएक्शन में ऊर्जा उत्सर्जित होती है ना, एनर्जी निकलती है, ऐसे रिएक्शन को आप कहते हो एक्सोथर्मिक रिएक्शन, यानी ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। तो सीधी बात है, आपके समझ में आ जाना चाहिए क्या बात है, ठीक है। मतलब बात यह है कि if energy of reactants is greater than energy of product, यानी रिएक्टेंट्स के पास ज़्यादा एनर्जी थी, प्रोडक्ट्स के पास कम एनर्जी है, तो इसका मतलब हमें पता चलता है कि हमारा रिएक्शन कैसा है, एक्सोथर्मिक है। तो यहाँ मैं लिखूंगा then, then reaction is exothermic. Exothermic तो पता है, एक्सोथर्मिक उसे कहते हैं जिसमें एनर्जी बाहर निकलती है, हीट बाहर निकलती है, तो रिएक्शन एक्सोथर्मिक होगा। और यदि इसे ग्राफ में बनाओगे ना आप, देखो मैंने आपको वैसे तो समझाया, वैसे समझाया कि आपका जो प्रोडक्ट है, आपका जो रिएक्टेंट है वो आपके प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा, और यहाँ हमने एनर्जी माननी थी 20 जूल पर मोल, और यहाँ एनर्जी हमने माननी 10 जूल पर मोल, ऐसा हमने मान लिया समझाने के लिए। तो 10 जूल एनर्जी निकली होगी ना, तो हम यहाँ लिखेंगे प्लस 10 जूल पर मोल, इतना एनर्जी क्या हुआ, रिलीज हुआ, एक्सक्रीट हुआ, इसलिए इसे एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहा। अब देखो इस बात को मैं दूसरे तरीके से समझाता हूँ आपको, इस बात को दूसरे तरीके से समझाता हूँ, ध्यान से समझना। यदि मैं आपको कहूँ कि मेरे पास ये वाई एक्सिस है और ये है एक्स एक्सिस, ठीक है, यहाँ वाई एक्सिस है, यहाँ एक्स एक्सिस है, और यहाँ मैंने एक स्लेब बनाया, इसे मैंने कहा कि यहाँ हम नापेंगे एनर्जी को, ठीक है, एनर्जी कह दो या पोटेंशियल एनर्जी कह दो, एक ही बात है। पोटेंशियल एनर्जी का मतलब होता है स्टोर्ड एनर्जी। जब किसी वस्तु में ऊर्जा इकट्ठा होती है ना, तो उस इकट्ठे होने वाली ऊर्जा को हम कहते हैं पोटेंशियल एनर्जी। तो हमने एक स्लेब तो ये बनाया यहाँ, और यहाँ हम नीचे से ऊपर की तरफ चलेंगे तो मैं कह रहा कि एनर्जी बढ़ेगी, पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज होगी। और एक स्लेब बनाया यहाँ, ये दोबारा देखो, यहाँ बनाया एक स्लेब ये। अब देखो यहाँ तो मैं कह रहा कि ये तो रिएक्टेंट्स का स्लेब है और ये है प्रोडक्ट का। तो मुझे यूँ बताओ रिएक्टेंट्स की एनर्जी ऊपर नहीं आ रही क्या? है ऊपर आ रही ना एनर्जी, और प्रोडक्ट की नीचे है। तो आपका रिएक्टेंट जो है वो रिएक्टेंट इस तरह अपनी ऊर्जा बढ़ाएगा और बढ़ाते बढ़ाते एक एक्टिवेशन एनर्जी पर पहुंचेगा और फिर बदल जाएगा किसमें, प्रोडक्ट में। इस तरीके से ये जो हाईएस्ट स्टेज पे पहुंचता है ना रिएक्टेंट, रिएक्टेंट डायरेक्ट नहीं बदलता कि रिएक्टेंट आप सोच रहे कि यहाँ से इस तरीके से प्रोडक्ट में बदल जाएगा, ये बिल्कुल गलत बात है। ऐसे नहीं कभी भी प्रोडक्ट में बदलता, मतलब अभिकारक उत्पाद में सीधे नहीं बदला करते कभी भी। अभिकारक उत्पाद में कैसे बदलते हैं, पहले अभिकारकों को यानी रिएक्टेंट्स को अपना एनर्जी बढ़ाना पड़ता है और उन्हें उस जगह पहुंचना पड़ता है जहां से वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट होंगे। इस मैक्सिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी को जहां तक इन्हें पहुंचना जरूरी है रिएक्टेंट्स के मॉलिक्यूल को, उस मैक्सिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी को हम कहते हैं ई ए, यानी एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन या एक्टिवेशन एनर्जी। तो अब यहाँ देखो, यहाँ आपको पता चल रहा कि मान लो ये रिएक्टेंट हैं हमारे, रिएक्टेंट की एनर्जी मैंने बताई कि मान लो यहाँ जो एनर्जी का लेवल है, यहाँ एनर्जी का लेवल है ट्वेंटी जूल, ठीक है, और यहाँ जो एनर्जी का लेवल है, यहाँ है ना प्रोडक्ट, वो टेन जूल है, जैसा कि अभी मैंने लिखा था रिएक्शन में। तो ये बीस जूल एनर्जी वाले रिएक्टेंट दस जूल एनर्जी वाले प्रोडक्ट में बदल रहे, तो दस जूल कहाँ गई? दस जूल ऊर्जा वातावरण में ही तो निकली होगी। इसीलिए यहाँ लिखा है कि यदि रिएक्टेंट्स की एनर्जी ज़्यादा होती है और प्रोडक्ट की एनर्जी कम होती है, देन रिएक्शन इज एक्सोथर्मिक। तो रिएक्शन कैसी होती है? एक्सोथर्मिक होती है। रिएक्शन कैसी होती है? एक्सोथर्मिक, यानी उसमें हीट निकलती है या एनर्जी निकलती है। ठीक है, जल्दी से अच्छा पोज करके लिखो, फिर अगली बात बताता हूँ आपको। पोज करके लिखो। लिख लिया बेटे? ठीक है, देखो अगली बात बताता हूँ। दूसरा केस क्या होगा? दूसरा केस ये होगा कि सेकंड केस।
If energy of reactants is smaller than energy of products, यानी हमारे अभिकारकों की ऊर्जा कम है, प्रोडक्ट की ज़्यादा है। जैसे मैं आपको यूँ कह दूँ कि हमारे ये रिएक्टेंट्स हैं और ये प्रोडक्ट हैं, इनकी एनर्जी है 20 जूल पर मोल और यहाँ एनर्जी कितनी है 40 जूल पर मोल। अब देखो जरा ध्यान से, अब मुझे एक बात बताओ कि रिएक्टेंट्स की एनर्जी 20 है और प्रोडक्ट की 40 है, तो कम है ना, कम है। तो सवाल ये है कि जब हमारे रिएक्टेंट्स 20 जूल पर मोल वाले थे, इनका एनर्जी 20 जूल था, तो ये 40 जूल में कैसे कन्वर्ट हो गए, 40 जूल में कैसे बदले? <laughs> सवाल है ना। ये ऐसे बदले क्योंकि आपने इन्हें एनर्जी दी होगी प्लस क्यू, क्यू का मतलब हीट या एनर्जी, और आपने 20 जूल एनर्जी इन्हें दी होगी, हर एक मोल को 20 जूल एनर्जी आपने दी होगी इस रिएक्शन में, इसलिए ये 40 जूल वाले प्रोडक्ट में कन्वर्ट हुए हैं। और जब किसी रिएक्शन में एनर्जी इस तरह देनी पड़ती है ना, या एनर्जी एब्जॉर्ब होती है, तो ऐसे रिएक्शन को आप कहते हो ऊष्माशोषी अभिक्रिया, यानी एंडोथर्मिक रिएक्शन। तो इससे एनर्जी से ही तो हमें पता चला। इसका यदि मैं ग्राफ बनाऊँ ना आपके सामने, तो मैं ग्राफ ऐसा बनाऊंगा, देखो कैसा ग्राफ बनाऊंगा। यहाँ तो लूँगा मैं एक एक्सिस और यहाँ दूसरा एक्सिस लूँगा। इसके ऊपर आपको कहूँगा कि यहाँ हम पोटेंशियल एनर्जी की बात करेंगे, जो एनर्जी है रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट की, और यहाँ रिएक्शन के रेट की बात करेंगे, या टाइम ले लो, इंडिपेंडेंट वेरिएबल लेना चाहिए यहाँ। और फिर मैं कहूँगा आपको कि यहाँ बनाओ स्लेब। हमें पता है रिएक्टेंट्स की एनर्जी ज़्यादा है तो रिएक्टेंट्स का स्लेब, रिएक्टेंट्स की एनर्जी ज़्यादा है तो इनका स्लेब तो यहाँ बनाओ, ठीक है। नहीं, रिएक्टेंट्स की तो कम है, प्रोडक्ट की तो ज़्यादा है, ठीक है। रिएक्टेंट्स का स्लेब तो बनाओ यहाँ, यहाँ, और प्रोडक्ट का बनाओ यहाँ, ठीक है। अब इस एनर्जी को आप कहो, इस वाली एनर्जी को आप कहो कि ये एनर्जी है ई वन, और इस वाली एनर्जी को कहो आप ई टू, ठीक है। और इनके वैल्यू भी लिख दो, चाहे तो, चाहे तो इनके वैल्यू भी लिख दो। आप लिख दो कि इसका मतलब रिएक्टेंट और प्रोडक्ट, रिएक्टेंट की एनर्जी कितनी थी 20 जूल पर मोल, और प्रोडक्ट की कितनी है 40 जूल पर मोल। इस स्लेब को कहा 40 और इसे कहा 20। अब हम जब इसका ग्राफ बनाएंगे ना, तो ग्राफ देखो कैसा बनेगा, ध्यान से देखना आप ग्राफ को। ग्राफ ऐसा बनेगा कि ये तो, ये तो हैं हमारे रिएक्टेंट, ये तो रिएक्टेंट्स हैं और ये हैं प्रोडक्ट्स।
ठीक है, यहाँ से ग्राफ उठेगा और उसे ऊपर तक जाना है एक्टिवेशन एनर्जी तक, और फिर जाके वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट होगा। ये जो टॉप होता है ना, ये होता है ई ए, एक्टिवेशन एनर्जी। ध्यान रखना, टॉप क्या होता है, एक्टिवेशन एनर्जी होता है। तो यूँ बताओ, रिएक्टेंट्स की एनर्जी 20 जूल थी, पर जो प्रोडक्ट मिले में आपको 40 जूल वाले मिले। कितने मिले? ये, ये मिला ना प्रोडक्ट, 40 जूल वाले आपको प्रोडक्ट मिले। तो 20 जूल एनर्जी कहाँ से आ गई उसमें? 20 जूल एनर्जी वहाँ से आ गई, आपने दी होगी ना एनर्जी, आपने एनर्जी दी इसलिए 20 जूल एनर्जी उसमें एक्स्ट्रा आ गई। और जिस रिएक्शन में आप एनर्जी देते हो उस रिएक्शन को आप कहते हो क्या? एंडोथर्मिक रिएक्शन या उष्मा, उष्मा शोषी अभिक्रिया। ठीक है, समझ में आई ना बात, उष्मा शोषी अभिक्रिया। अब देखो ध्यान से जरा, अब सारी बात करते हैं। हमने लिखा if energy of reactants is smaller than energy of product, तो यहां लिखोगे then reaction, then reaction is, reaction is कैसी होगी? एंडोथर्मिक। तो एंडोथर्मिक जो है वो रिएक्शन का नेचर है, एक्सोथर्मिक भी रिएक्शन का नेचर है। एंडोथर्मिक कहते हैं जिसमें ऊष्मा देनी पड़े, ऊष्मा शोषी, और एक्सोथर्मिक कहते हैं जिसमें एनर्जी निकलती है, ऊष्मा निकलती है, हीट निकलती है, उसे कहते हैं ऊष्माक्षेपी। ठीक है, इसमें ऊष्मा आपने दी इसलिए रिएक्टेंट से ज़्यादा एनर्जी किसकी होगी? प्रोडक्ट की। अच्छा, तीसरा केस देखो। अब मुझे यूं बताओ कि एनर्जी के लिहाज से ही तो हम नेचर पता कर पा रहे हैं रिएक्शन का। तीसरा केस ध्यान से देखना, if energy of reactants is equals to energy of product, energy of reactants और एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट बराबर है, या फिर हम कह सकते हैं, या फिर हम कह सकते हैं और करके लिखता हूं, नो एक्सचेंज, एक्सचेंज शब्द सही नहीं है, ट्रांसफर लिखेंगे, no transfer, no transfer of energy, यानी एनर्जी का ट्रांसफर हो ही नहीं रहा, मतलब एनर्जी इक्वल है। इसका मतलब पता क्या है? इसका मतलब ये है कि रिएक्टेंट्स हैं आपके, क्या है रिएक्टेंट्स? आपके रिएक्टेंट्स हैं और आप उन रिएक्टेंट्स को प्रोडक्ट में बदल रहे। यहाँ जब आप एनर्जी देख रहे तो 20 जूल प्रति मोल है, मान लो 20 जूल पर मोल, और प्रोडक्ट की भी 20 जूल पर मोल है, मान लो एनर्जी बराबर है। तो जब एनर्जी बराबर होगी तो क्या होगा? एनर्जी बराबर होने से ये होगा कि ना तो एनर्जी दी जा रही ना तो ली जा रही, ठीक है, एनर्जी चेंज ही नहीं हो रहा। तो बच्चे यहाँ सोचेंगे कि सर एनर्जी चेंज नहीं हो रहा, क्या ऐसी रिएक्शन भी पॉसिबल है? हाँ है पॉसिबल। क्यों है मैं अभी बताऊंगा। जब आपको रिएक्टेंट और प्रोडक्ट्स की एनर्जी में कोई चेंज नज़र नहीं आता, या फिर यूं कह दो कि एनर्जी ट्रांसफ़र दिखाई नहीं देता, तो रिएक्शन पता कैसी होती है? तो रिएक्शन ऐसी होती है, देखो, देन रिएक्शन इज, ध्यान से देखना, रिवर्सिबल। रिएक्शन रिवर्सिबल होती है, रिवर्सिबल। और रिवर्सिबल को आप क्या कहते हो? उत्क्रमणीय। तो रिएक्शन में फिर पता क्या होगा? फिर रिएक्शन में ये वाला निशान नहीं लगने का जो हमने लगाया, रिएक्शन में ऐसा निशान लगेगा, ऐसा ऐसा निशान लगेगा, ऐसा। इसे तो कहते हो आप रिवर्सिबल का साइन, ऐसा निशान लगेगा। तो रिवर्सिबल रिएक्शन ऐसी होती है कि उसमें एनर्जी चेंज दिखाई नहीं देता है। अब आप कहोगे कि नहीं सर ये तो नहीं बात सही है, तो हजम ही नहीं हो रही बात। मैं कहूँगा इसे हजम मैं करवाऊंगा, ध्यान से समझना आप। आपको ऐसा लगता है कि जो रिएक्शन रिवर्सिबल होती है उसमें एनर्जी चेंज होता है, पर वास्तविकता यह है कि यदि आप किसी रिवर्सिबल रिएक्शन को यानी उत्क्रमणीय अभिक्रिया को ध्यान से पढ़ोगे, समझोगे, स्टडी करोगे, तो आपको पता चलेगा कि जब भी कोई उत्क्रमणीय अभिक्रिया यानी रिवर्सिबल रिएक्शन अपनी साम्य अवस्था में पहुंचती है, अर्थात इक्विलिब्रियम स्टेट में पहुंचती है, तो उस समय एनर्जी चेंज जीरो हो जाता है। और यदि एनर्जी चेंज जीरो ना होता ना, तो रिएक्शन का स्पीड दोनों डायरेक्शन में इक्वल ना होता। समझ रहे ना आप बात? आपको पता है रिवर्सिबल रिएक्शन की खासियत यह होती है कि इस रिएक्शन में जब साम्य अवस्था स्थापित हो जाती है, जब इक्विलिब्रियम स्टेट अटेन कर लेता है कोई भी रिवर्सिबल रिएक्शन, तो उस समय एनर्जी चेंज कितना हो जाता है? जीरो। एनर्जी कोई चेंज नहीं होता एनर्जी में, इसीलिए तो वो दोनों डायरेक्शन में रिएक्शन का स्पीड इक्वल होता है। तो ध्यान रखना कि if energy of reactants equals to energy of product और no transfer of energy, then reaction is कैसी होती है? रिवर्सिबल। रिएक्शन रिवर्सिबल होगी, ठीक है। हालांकि रिवर्सिबल रिएक्शन में आप एक बात देखते होंगे जरूर, जैसे मान लो एक रिएक्शन लिख दूं मैं N two plus three H two reversible to N S three, मान लो ये रिएक्शन लिख दी। फिर आप कहोगे कि सर इसमें हीट भी तो निकलती है बाहर, मैं कहूँगा हाँ निकलती है बिल्कुल, पर मुझे यूँ बताओ जब रिएक्शन स्टार्ट करोगे तो हीट निकल रही, आप कह रहे जी इधर को हीट निकल रही, तो मुझे यूँ बताइयो कि इधर को हीट एब्जॉर्ब नहीं हो रही क्या? निकल भी रही, एब्जॉर्ब भी हो रही। तो जब ये रिएक्शन इक्विलिब्रियम स्टेट में पहुंचेगी ना, तो जितना हीट निकलेगा, मान लो हीट निकल रहा है क्यू वन, और जितना हीट एब्जॉर्ब होगा Q2, तो Q1 की वैल्यू Q2 के इक्वल हो जाएगी। यानी रिजल्ट क्या है, टोटल एनर्जी चेंज जीरो। जब तो इक्विलिब्रियम स्टेट में पहुँची रिएक्शन। तो ये चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी आपको, ठीक है, रखोगे ध्यान। अब देखो, चलो अगली बात कर रहे हैं हम। हमें पता चल गया कि हम किसी भी रिएक्शन में जो हमारे रिएक्टेंट्स हैं और जो हमारे प्रोडक्ट हैं उनका एनर्जी यदि हमें पता है तो उनके एनर्जी से हम पता लगा सकते हैं रिएक्शन का नेचर, कि हमारा रिएक्शन एंडोथर्मिक होगा या एक्सोथर्मिक होगा या फिर वो कैसा होगा, रिवर्सिबल होगा। ठीक है, चलो अगली बात करते हैं। अब यदि मैं कॉलिजन थ्योरी की बात करूं, कॉलिजन थ्योरी की, कॉलिजन थ्योरी को हिंदी में क्या कहते हैं, संघट सिद्धांत। अगले पड़ाव पे आ गए हम, तीसरे पड़ाव पे आ चुके हैं हम। पहला पड़ाव क्या था? पहला पड़ाव था जिसमें हमने अध्ययन करा था कि किसी भी रिएक्शन की स्टडी के लिए एनर्जी की इम्पोर्टेंस क्यों होती है, क्योंकि हमें एनर्जी से ही पता चलता है रिएक्शन का नेचर और रिएक्शन का रेट। इसलिए एनर्जी का एक महत्वपूर्ण स्थान है किसी भी अभिक्रिया के अध्ययन में। दूसरा पड़ाव हमारा था कि किसी भी रिएक्शन का नेचर पता करना हो तो आप रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स की एनर्जी का पता लगा लो। यदि आप रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट की एनर्जी का पता लगा लोगे और उन्हें आपस में कंपेयर कर लोगे, उनकी तुलना कर लोगे, तो आप बता दोगे कि रिएक्शन का नेचर कैसा है, यानी रिएक्शन एंडोथर्मिक है या एक्सोथर्मिक है या रिवर्सिबल है। दो पड़ाव पूरे कर लिए। तीसरा पड़ाव आता है, टोटल चार पड़ाव मैंने बताए थे आपको इसके वीडियो के या इस लेक्चर के। जो तीसरा पड़ाव आता है वो आता है कॉलिजन थ्योरी का, जिसे आप कहते हो संघट सिद्धांत। संघट या कॉलिजन से बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर कॉलिजन होता क्या है या संघट क्या होता है। तो मैं यदि मोटी भाषा में बोल लूँ तो संघट या कॉलिजन का मतलब होता है टक्कर। अब टक्कर तो समझते हो आप, टकराना। जब भी कोई दो चीज आपस में टकराएँगी तो इसे कहते हैं कॉलिजन या टक्कर या संघट। तो अब कॉलिजन थ्योरी वाले तीसरे पड़ाव पर आते हैं हम। देखो कॉलिजन थ्योरी हमें क्या कहती है, कॉलिजन थ्योरी हमें कहती है कि ये जो रिएक्टेंट्स के मॉलिक्यूल होते हैं ना, ये आपस में टकराते हैं और इनके टकराने से ही प्रोडक्ट बनता है। तो लिखो जरा यहाँ मेरे साथ साथ, जब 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 नहीं लिखते, पहले लिखेंगे हम किस थ्योरी के अकॉर्डिंग चल रहे हैं, ठीक है। लिखो कॉलिजन, कॉलिजन थ्योरी। हिंदी में यदि किसी बच्चे को लिखना है तो ऐसे लिखना, संघट, संघट सिद्धांत।
संघट कहते हैं टक्कर को। कोलिजन थ्योरी के अकॉर्डिंग, कोलिजन थ्योरी के अकॉर्डिंग यानी संघट सिद्धांत के अनुसार जब रिएक्टेंट्स यानी अभिकारकों, जब रिएक्टेंट्स के मॉलिक्यूल यानी अभिकारकों के अणु, रिएक्टेंट्स के मॉलिक्यूल आपस में आपस में क्या करते हैं? कॉलिजन यानी टकराते हैं, आपस में कॉलिजन करते हैं। जब रिएक्टेंट्स के मॉलिक्यूल आपस में कॉलिजन करते हैं तो ही तो ही क्या बनता है? प्रोडक्ट, प्रोडक्ट बनता है। मतलब कॉलिजन थ्योरी हमें बताती है कि जो रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल्स हैं वे आपस में टकराते हैं, जब ही तो इसका नाम कॉलिजन थ्योरी है। उनके बीच में संघर्ष होता है, टक्कर होती है और उस टक्कर से ही प्रोडक्ट बनता है। ठीक है, ये बात बताई किसने? कॉलिजन थ्योरी में। पर, पर हमें कॉलिजन थ्योरी में इस बात का पता तो चला, पर हमें एक बात का और पता चला। एक बात का ये पता चला कि भाई मान लो आपके पास किसी बर्तन में कोई रिएक्शन चल रही है और उस रिएक्शन में टोटल बर्तन में जो रिएक्टेंट्स के मॉलिक्यूल हैं यानी आपके अभिकारकों के जो अणु हैं वे एक लाख हैं और वे एक लाख आपस में टक्कर मार रहे हैं, तो एक लाख के एक लाख अणुओं की टक्कर से प्रोडक्ट नहीं बनता कभी भी। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर ली और ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद आपने बैंक में या फिर किसी भी जॉब में अप्लाई कर दिया, तो जितने बच्चे अप्लाई करेंगे क्या सभी का सिलेक्शन हो जाएगा? नहीं, सिलेक्शन उनका होगा जिन्होंने अपनी पढ़ाई के दौरान हर एक टॉपिक को ध्यान से समझा है, जिन्होंने मेहनत से पढ़ाई की है, जो बच्चे लगातार पढ़ने की आदत रखते हैं, जो मेहनती हैं, उसे ही सब लेता है। सब लेता है का मतलब यह है कि सारी कंपनियां हों, सारे विभाग हों, या कोई भी आदमी आपको अपने पास जॉब पर रखने से पहले इस चीज़ को देखता है कि आपके हाई स्कूल में, इंटर में, ग्रेजुएशन में कितने नंबर हैं, क्योंकि नंबरों से ही पता चलता है कि बच्चा कितना मेहनती है। यदि उसके नंबर अच्छे हैं ना तो समझ जाओ कि बच्चा बहुत ज़्यादा मेहनती बच्चा है, और यदि वो लेबोरियस है, वो मेहनती है, तो पक्की बात है यदि वो मेरे विभाग में घुसेगा या मेरी कंपनी में घुसेगा तो वहाँ भी मेहनत करेगा वो, जिससे मेरा डिपार्टमेंट ग्रो करेगा या मेरी कंपनी ग्रो करेगी। तो इसीलिए तो हाई स्कूल, इंटर और ग्रेजुएशन की मार्कशीट इतनी इंपॉर्टेंट होती हैं।
क्योंकि इनमें बोर्ड का एग्ज़ाम होता है, होम एग्ज़ाम तो होता नहीं है कि आप अपनी मर्जी से नंबर बढ़वा लोगे अपने। यहाँ तो आपकी कॉपियाँ बाहर ही चेक होंगी, आपकी उत्तर पुस्तिकाएँ। तो इसी तरीके से जब सारे बच्चों ने ग्रेजुएशन की और सबने किसी भी वैकेंसी में फॉर्म फिलअप किए, क्या सभी बच्चों के सिलेक्शन हो जाएंगे? नहीं, सिलेक्शन उन्हीं का ही होगा जो उस सिलेक्शन को डिजर्व करते हैं, जो वास्तविकता में उसके लायक हैं। इसी तरीके से मान लो हमारे पास एक बर्तन है और उस एक बर्तन में एक लाख मॉलिक्यूल्स हैं रिएक्टेंट्स के और वे आपस में टक्कर मार रहे हैं, क्या सबकी टक्करों से प्रोडक्ट बन जाएगा? नहीं, केवल उन मॉलिक्यूल्स की या उन रिएक्टेंट्स के मॉलिक्यूल्स की टक्करों से ही प्रोडक्ट बनेगा जिनके पास एक definite minimum amount of energy होगा। जिस तरह बैंक का फार्म भरने के लिए ग्रेजुएशन जरूरी है, क्या बारहवीं क्लास का बच्चा बैंक का फार्म भर लेगा या बारहवीं क्लास का बच्चा यूपीएससी का एग्ज़ाम दे देगा? नहीं दे सकता, क्योंकि यूपीएससी का एग्ज़ाम देने के लिए या बैंक का बैंक का एग्ज़ाम देने के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन है ग्रेजुएशन। यदि ग्रेजुएशन कंप्लीट है तभी आप इस जगह अप्लाई करोगे, अदरवाइज नहीं कर सकते। यदि ग्रेजुएशन कंप्लीट है तभी आप टीचर बन सकते हो, नहीं तो आप बन नहीं सकते। और बन गए तो आप फर्जी टीचर बन जाओगे, कोई दिक्कत ही नहीं है उसमें तो। वैसे तो बन जाओ आप, बिना डिग्री के बन जाओ। तो मतलब कहने की बात यह है, सीधी सी बात है, इसमें ज़्यादा गहरी बात नहीं है कि आपको जो मॉलिक्यूल्स दिए गए हैं रिएक्टेंट्स के, वे आपस में टकराएंगे, पर सारे के सारे मॉलिक्यूल्स टक्कर मार के प्रोडक्ट में नहीं बदलेंगे। वे कुछ ही मॉलिक्यूल होंगे जो टक्कर मार के प्रोडक्ट में बदलेंगे, और उन मॉलिक्यूल्स में खासियत पता क्या होगी, उनमें एक मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी होगा। यानी टक्कर मार के प्रोडक्ट में बदलने के लिए किसी भी मॉलिक्यूल के पास एक न्यूनतम ऊर्जा की आवश्यकता होती है, मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी की जरूरत होती है, और उस मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी को ही हम कहते हैं सक्रियण ऊर्जा या एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन या एक्टिवेशन एनर्जी। तो जिन मॉलिक्यूल्स के पास या तो जिन मॉलिक्यूल्स की एनर्जी एक्टिवेशन एनर्जी के इक्वल हो या एक्टिवेशन एनर्जी से ज़्यादा हो, फिर तो बल्ले बल्ले है ही। मान लो आपको यूपीएससी का एग्ज़ाम देना, तो आप यदि ग्रेजुएट हो तो तो आप दे ही दोगे एग्ज़ाम, और यदि आप पोस्ट ग्रेजुएट हो फिर तो दे ही दोगे, फिर तो कोई रोक ही नहीं सकता आपको, चाहे क्वालिफिकेशन थोड़ी सी बढ़ा भी दें मैं फिर भी नहीं रोक सकता। तो इसका मतलब जो आपके रिएक्टेंट्स के मॉलिक्यूल हैं उन्हें प्रोडक्ट में कन्वर्ट होने के लिए एक मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए, जिसे हम कहते हैं एक्टिवेशन एनर्जी या एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन या सक्रियण ऊर्जा। जब उनका एनर्जी वहां तक पहुंचेगा या किसी के पास ऑलरेडी वहां एनर्जी होगा इतना।
तो वो यदि टक्कर मारेगा किसी ऐसे मॉलिक्यूल के साथ जिसका खुद का एनर्जी भी एक्टिवेशन एनर्जी से ज़्यादा हो। मान लो एक मॉलिक्यूल ऐसा है, मान लो आपके पास आ, मैं लिख रहा कि एक्टिवेशन एनर्जी मान लो हमारे रिएक्शन की टेन जूल पर मोल है, मैंने ऐसा लिख दिया कि एक्टिवेशन एनर्जी इतनी है। इसे एक्टिवेशन एनर्जी भी कहते हैं, एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन भी कहते हैं, दोनों बातें। और ये हमारे पास एक एक हमारे पास मान लो मॉलिक्यूल है या एटम है, इसका एनर्जी है, इसका एनर्जी है अलेवन जूल, ठीक है। और एक ये है दूसरा हमारे पास, और इसका एनर्जी मैं लिखता हूँ ई टू, इसका एनर्जी है एट जूल, कितना है, एट जूल है, ठीक है। अब इन दोनों की टक्कर होनी है, तो मुझे यूँ बताओ जब ये इधर को आएगा इसकी एनर्जी तो ग्यारह जूल है, यानी जो दस जूल से ज़्यादा है, ये तो तैयार है टक्कर मार के प्रोडक्ट में बदलने के लिए। पर इधर से जो आ रहा है ये दूसरा, क्या इसका एनर्जी दस जूल से ज़्यादा है? नहीं, तो टक्कर तो इनमें हो जाएगी पर प्रोडक्ट नहीं बनने का। प्रोडक्ट केवल तभी बनेगा जब इसका एनर्जी भी दस जूल हो या दस जूल से ज़्यादा हो। यदि इसका एनर्जी मैं आपको कहूँ कि मान लो हम इस एनर्जी को चेंज करते हैं, यहाँ मैं लिखता हूँ कि इसकी एनर्जी यहाँ है दस जूल है मान लो, अब इनकी टक्कर लगेगी तो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएंगे, अब ये उत्पाद में बदल जाएंगे। और यदि मैं कहूँ कि मान लो हमारे पास ये जो है पाँच जूल वाला है, अब नहीं प्रोडक्ट बनने का, ठीक है। और यदि इसे इसे हमने पाँच जूल करा और इसे कर दिया हमने आठ जूल, लो अब भी प्रोडक्ट नहीं बनने का। और यदि हम ऐसा करें कि इसका एनर्जी हमने कर दिया, इसका एनर्जी और इसका एनर्जी चेंज कर रहा मैं दोनों का एनर्जी, मान लो एनर्जी हमने इसका कर दिया दस जूल और इसका एनर्जी भी दस जूल कर दिया, यानी दोनों को एक्टिवेशन एनर्जी के बराबर लिया है हम, अब प्रोडक्ट बन जाएगा, पक्की बात है प्रोडक्ट बनेगा। तो ये कंसेप्ट आपको समझना पड़ेगा। कॉलिजन थ्योरी हमें इसी चीज़ को सिखाती है। कॉलिजन थ्योरी हमें सिखाती है, देखो रिएक्टेंट्स लिखना जरा मेरे साथ साथ, रिएक्टेंट्स के सभी मॉलिक्यूल्स आपस में आपस में कॉलिजन आपस में कॉलिजन करके आपस में कॉलिजन करके प्रोडक्ट में नहीं बदल पाते हैं, प्रोडक्ट में नहीं बदल पाते हैं, यानी सारे के सारे प्रोडक्ट में नहीं बदलेंगे। ठीक है, केवल वे ही मॉलिक्यूल प्रोडक्ट में, केवल वे ही मॉलिक्यूल प्रोडक्ट में बदल पाते हैं, प्रोडक्ट में बदल पाते हैं जिनकी एनर्जी, जिनकी एनर्जी ई ए, ब्रैकेट में लिख देता हूं एक्टिवेशन एनर्जी, एक्टिवेशन एनर्जी हिंदी में क्या कहते हैं, सक्रियण ऊर्जा। एक्टिवेशन एनर्जी से नहीं, एक्टिवेशन एनर्जी से नहीं, कभी-कभी एक्टिवेशन एनर्जी के बराबर है तब भी प्रोडक्ट में बदल जाएंगे। एक्टिवेशन एनर्जी के, एक्टिवेशन एनर्जी के बराबर, एक्टिवेशन एनर्जी के बराबर या उससे, या उससे, उससे माने किससे, एक्टिवेशन एनर्जी से, उससे अधिक होती है। या तो उस मॉलिक्यूल का जो एनर्जी है ना वो एक्टिवेशन एनर्जी के इक्वल है, और या फिर उस मॉलिक्यूल का एनर्जी एक्टिवेशन एनर्जी से ज़्यादा है, तभी वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट होगा। ठीक है ना, समझ में आई बात। तो ये तीसरा पड़ाव हमारा पूरा हो गया। यहाँ जल्दी से पॉज करके लिखो आप, फिर अगले पड़ाव की बात करेंगे हम। तीसरा पड़ाव हमारा पूरा हो गया, लिख लिया बेटे? ठीक है, देखो अगली बात बताता हूँ। अब आए हम लास्ट पड़ाव पर, चौथे पड़ाव पर, और ध्यान से समझना है इस बात को जो मैं अब आपको समझाने जा रहा हूँ, क्योंकि इसका एग्जाम में आना बहुत लाजमी है, बहुत ज़्यादा, बहुत इम्पॉर्टेंट है। देखो कुछ ऑर्गेनिक रिएक्शंस, हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं ना, कुछ ऑर्गेनिक रिएक्शंस ऐसे होते हैं जिनमें इंटरमीडिएट बनता है, यानी मध्यवर्ती, अभिक्रिया मध्यवर्ती। और जिन रिएक्शंस में इंटरमीडिएट बनता है ना, वो रिएक्शन दो स्टेप में कंप्लीट होती है इंटरमीडिएट बनने के कारण। तो सबसे पहले तो यही बात लिखो आप, जब मैं एनर्जी डायग्राम समझा पाऊंगा आपको। तो यहाँ लिखो कुछ ऑर्गेनिक, कुछ ऑर्गेनिक रिएक्शंस में, कुछ ऑर्गेनिक रिएक्शंस में, कुछ ऑर्गेनिक रिएक्शंस में इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट बनने के कारण, इंटरमीडिएट बनने के कारण वे दो स्टेप्स में, वे दो स्टेप्स में यानी दो पदों में यानी दो चरणों में होती हैं। तो कुछ ऑर्गेनिक रिएक्शंस ऐसी होती हैं कि उन ऑर्गेनिक रिएक्शंस में क्या बनता है, इंटरमीडिएट बनता है, और इंटरमीडिएट बनने के कारण वे रिएक्शन कितने स्टेप में होती हैं, दो स्टेप में होती हैं। ठीक है, लिखो जल्दी से। और ये जो इंटरमीडिएट बनते हैं ना, ये ऊपर लिखा हुआ दिखाई दे रहा ना आपको, सही दिखाई दे रहा ना, सही, ठीक है। और ये जो इंटरमीडिएट हमारे बनते हैं ना भाई, आपके किसी रिएक्शन में एक इंटरमीडिएट बना तो वो रिएक्शन दो स्टेप में कंप्लीट होगी। तो जब हम कह रहे दो स्टेप में कंप्लीट होगी तो पक्की बात है हम रिएक्शन की क्रियाविधि यानी मैकेनिज्म के बारे में बात कर रहे हैं। पर ये जो इंटरमीडिएट बनता है, ये इंटरमीडिएट बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है, किसी रिएक्शन में तो बहुत ज़्यादा स्टेबल होगा। बस यहाँ फोकस करियो इंटरमीडिएट पर। इंटरमीडिएट का मतलब अभिक्रिया मध्यवर्ती कैसा होता है मैं अभी बता दूंगा। आपको सिर्फ ध्यान रखना कि किसी भी ऑर्गेनिक रिएक्शन में यदि कोई इंटरमीडिएट बन रहा है तो वो ऑर्गेनिक रिएक्शन कितने स्टेप में कंप्लीट होगा, दो में। क्लियर बात। और ये इंटरमीडिएट यदि बहुत ज़्यादा स्टेबल होगा तो आप इसे सेपरेट कर लोगे, अलग कर सको इसे आप रिएक्शन में, रिएक्शन मिक्सचर से आप इसे अलग कर लोगे यदि ये स्टेबल है इंटरमीडिएट। और यदि ये स्टेबल नहीं है तो आप इसे सेपरेट नहीं कर सकते, फिर ये प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। देखो इस बात को भी लिखो क्योंकि इसके बारे में भी क्वेश्चन आता है पेपर में। यह है इंटरमीडिएट, यह इंटरमीडिएट इतना, यह इंटरमीडिएट इतना इतना स्टेबल होता है, स्टेबल हो सकता है, यूँ लिखेंगे। यह इंटरमीडिएट इतना स्टेबल हो सकता है कि इसे सेपरेट किया जा सकता है, यानी पृथक किया जा सकता है, अलग किया जा सकता है, कि इसे सेपरेट किया जा सकता है, आप इसे अलग कर सकते हो। पर यदि ये स्टेबल नहीं है, परंतु यदि यह इंटरमीडिएट, मेरे साथ साथ लिख रहे हैं ना, परंतु यदि साथ साथ लिखोगे ना, परंतु यदि साथ साथ लिखोगे नहीं, ये ना लिख लेना, यदि साथ साथ लिखोगे तो आपको लिखने की प्रैक्टिस होगी और जब भी आप एग्जाम में लिख पाओगे ढंग से। इसलिए मैं बार बार कहता हूँ कि साथ साथ लिखा करो, कॉपी पेन लेके बैठोगे तो सबसे ज़्यादा मज़ा आएगा पढ़ाई में। आपको कोचिंग लगाने की आवश्यकता ही नहीं पड़ने की, आपके नोट्स भी बनते रहेंगे और समझ में भी आता रहेगा। देखो यहाँ लिखा हुआ है कि ये इंटरमीडिएट इतना स्टेबल हो सकता है कि इसे सेपरेट किया जा सकता है, परंतु यदि यह इंटरमीडिएट स्टेबल नहीं होता है, मान लो ये इंटरमीडिएट स्टेबल नहीं है। अब आप सोच रहे होंगे कि सर स्टेबल कब होगा और कब नहीं होगा, मैं सारी बातें क्लियर करूँगा, आपको चिंता ना करो बिल्कुल भी। मान लो ये इंटरमीडिएट आपका स्टेबल नहीं है तो क्या होगा, तो यह, तो यह क्या होगा, स्टेबल नहीं है तो यह प्रोडक्ट में बदल जाता है, प्रोडक्ट में इजीली बदल जाता है, ऐसे लिखेंगे, इजीली यानी आसानी से बदल जाता है। यदि स्टेबल नहीं है तो आसानी से प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, और यदि स्टेबल है तो प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं होगा। ठीक है, लिख लिया क्या आपने? अब देखो मैं आपको एक एनर्जी डायग्राम बताता हूँ जिसमें इंटरमीडिएट बनेगा। उस एनर्जी डायग्राम को ध्यान से समझना होगा आपको बिल्कुल। सबसे पहले एनर्जी डायग्राम बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एनर्जी डायग्राम बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए, चलो ये नहीं, ये वाला लेंगे पेन। देखो एक तो हमने बनाया यहाँ, एक तो, एक तो एक्सिस ये बनाया, एक तो एक्सिस ये बना दिया, ध्यान से समझना एक एक चीज़ को, और एक एक्सिस बना दिया ये, दो एक्सिस हमने बना दिए, ठीक है। एक मिनट रुक जाओ जरा, इसमें रूलर टेप देखता हूँ क्या होगा। एक एक्सिस ये बना दिया, दो एक्सिस बना दिए हमने, और इस वाले को भी, इस वाले को भी ऐसे ही बनाएंगे। चलो ये तो सारा ही मिट गया, चलो देख रहे हैं, दोबारा ट्राई करेंगे, कभी ना कभी तो सीख ही जाएंगे इसे चलाना। देखो <laughs> दो एक्सिस, एक एक्सिस तो हम बनाते हैं ये, ये दिखाई दे रहा क्या आपको? देखना जरा, दिखाई दे रहा क्या? एक एक्सिस तो ये बन गया, ये इतना अच्छा नहीं दिखाई दे रहा, चलो वैसे ही बनाते हैं हम अपने आप ही, अपने आप ज़्यादा अच्छा बना देंगे हम। एक एक्सिस तो ये है और एक एक्सिस है ये, ये हमारे एक्सिस हैं दो, ठीक है। अब हमने क्या काम किया, हमने इसे थोड़ा सीधा बनाता हूँ, देखना जरा सीधा बना गया, अब कुछ ठीक है। इस एक्सिस में हमने लेने हैं, हमें लेने हैं इस एक्सिस में तीन लेवल लूँगा मैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि इधर को नीचे से ऊपर चलोगे आप ऐसे, तो नीचे से ऊपर जाने पर क्या होगा, एनर्जी, नीचे से ऊपर जाने पर एनर्जी बढ़ेगी, ठीक है। ये वाला सही है। यदि आप नीचे से ऊपर जाओगे इस तरीके से ऐसे, तो पोटेंशियल एनर्जी, चाहे वे रिएक्टेंट्स हैं चाहे प्रोडक्ट है, वो बढ़ेगा। और इधर को जाने से रिएक्शन का रेट या अभिक्रिया की दर कह दो, रिएक्शन का रेट कह दो, ठीक है, या फिर आप कह सकते हो एक्सटेंट ऑफ रिएक्शन की रिएक्शन कितना हुआ, या टाइम कह सकते हो, वो बढ़ेगा। अब मुझे लेने हैं यहाँ स्लेब, एक तो मैं लूँगा स्लेव, स्लेव का मतलब लेवल लूँगा, एक तो रिएक्टेंट्स का लूँगा, यहाँ एक तो लेवल लेते हैं हम रिएक्टेंट्स का, यहाँ लेते हैं रिएक्टेंट्स का लेवल, ये लेवल रिएक्टेंट्स का है, ठीक है। इसके नीचे मैं लिख देता हूँ रिएक्टेंट्स, अभी बाद में लिखेंगे। चलो, ये रिएक्टेंट्स का लेवल है, यहाँ एनर्जी है, ये इस एनर्जी को मैं कह सकता हूँ ई वन, रिएक्टेंट्स की एनर्जी है। एक लेवल लेंगे हम इससे थोड़ा सा ऊपर इंटरमीडिएट का, यहाँ लेवल लिया इंटरमीडिएट का, ठीक है। और एक लेवल लेंगे हम इससे भी इससे भी नीचे प्रोडक्ट का, यहाँ लेवल लिया हमने प्रोडक्ट का, यह प्रोडक्ट है, ठीक है। लिखना चाहो आप लिख लो। ये तो हैं हमारे रिएक्टेंट्स, यहाँ तो रिएक्टेंट होगा और यहाँ होगा आपका अभिक्रिया मध्यवर्ती, इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट कंपाउंड, और यहाँ होगा आपका प्रोडक्ट। यहाँ जो हमने ये लेवल लिए हैं ना, तीन लेवल हैं ये, आपको ध्यान रखना है। रिएक्टेंट का लेवल से ऊपर इंटरमीडिएट का एनर्जी है और उससे कम है प्रोडक्ट की एनर्जी। अब हमें देखना है कि हमारा जो रिएक्टेंट है वो इंटरमीडिएट में कैसे कन्वर्ट होगा। उसके लिए हम एक एनर्जी लेवल लेते हैं, यहाँ यहाँ एनर्जी लेवल लेता हूँ मैं इस जगह, एक एनर्जी लेवल ये ले लिया हमने। रिएक्टेंट कहाँ जाएगा, यहाँ तक पहुँचेगा और फिर प्रोडक्ट में बदलेगा। अब जब हमारा, सॉरी प्रोडक्ट में नहीं, इंटरमीडिएट कंपाउंड में, और इंटरमीडिएट कंपाउंड फिर अपनी एनर्जी बढ़ाएगा, प्रोडक्ट में कन्वर्ट होगा। इस एनर्जी को मैं लेता हूँ यहाँ। तो कुल मिला के आपको ध्यान रखना है, यदि एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो इतने एनर्जी लेवल बनाने हैं। ये रिएक्टेंट का है, उससे ऊपर इंटरमीडिएट का है, फिर प्रोडक्ट का है। ये एनर्जी लेवल क्या है, जैसे रिएक्टेंट जब इंटरमीडिएट में कन्वर्ट हुआ होगा तो रिएक्टेंट्स ने अपनी एनर्जी बढ़ाई होगी, और जिस मैक्सिमम एनर्जी पे वो पहुँचा होगा, यहाँ मैं कह सकता हूँ कि ये एक्टिवेशन एनर्जी है रिएक्टेंट्स की इंटरमीडिएट कंपाउंड में कन्वर्ट होने के लिए, और इंटरमीडिएट कंपाउंड को प्रोडक्ट में कन्वर्ट होने के लिए ये एक्टिवेशन एनर्जी चाहिए। और इस एक्टिवेशन एनर्जी पर जब रिएक्टेंट अपनी एनर्जी बढ़ा बढ़ा के यहाँ तक पहुँचेंगे तो इस एनर्जी को, इस स्टेज को हम कहेंगे कि ये ट्रांजिशन स्टेट है, और पहली ट्रांजिशन स्टेट यहाँ मिलेगी हमें, इसे आप कह सकते हो फर्स्ट ट्रांजिशन स्टेट, ठीक है। आप लिखना चाहो तो यहाँ लिख सकते हो कि ये फर्स्ट ट्रांजिशन स्टेट है, फर्स्ट ट्रांजिशन स्टेट यानी प्रथम संक्रमण अवस्था, और यहाँ मिलेगी आपको ये second transition state, second Transition, second transition state, ये हमें मिलेगी द्वितीय संक्रमण अवस्था, सेकंड ट्रांजिशन स्टेट। आ रहा ना समझ में? अब देखो, अब मैं ग्राफ बना रहा, ग्राफ बनते ही आपको जो एनर्जी डायग्राम मैं यहाँ बनाऊंगा उसे बनाते ही आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी बहुत अच्छे तरीके से, देखते रहना आप ध्यान से बस, ठीक है। देखो क्या होगा कि जो हमारे रिएक्टेंट्स हैं उनकी एनर्जी E one है, वे अपनी एनर्जी बढ़ाएंगे और एनर्जी बढ़ा के कहाँ तक पहुँचेंगे, एक्टिवेशन एनर्जी तक, यानी फर्स्ट ट्रांजिशन स्टेट तक। और फिर वे किस में बदलेंगे, इंटरमीडिएट कंपाउंड में। इंटरमीडिएट कंपाउंड में बदल गए। अब ये इंटरमीडिएट कंपाउंड फिर अपनी एनर्जी बढ़ाएगा और एनर्जी को बढ़ाकर कहाँ पहुँचेगा, दूसरे किसमें, एक्टिवेशन एनर्जी में, जिसे आप सेकंड ट्रांजिशन स्टेट कहोगे, और फिर वो किसमें बदल जाएगा, प्रोडक्ट में। तो इस तरह का ग्राफ हमें मिलता है। इस ग्राफ को समझना बहुत ज़रूरी है बेटे, बहुत ज़रूरी है इस ग्राफ को समझना। एग्जाम में क्वेश्चन आता है इसका, एग्जाम में आता है, इसे कहते हैं एनर्जी डायग्राम। एक ऐसा एनर्जी डायग्राम जो एक ऐसे रिएक्शन के लिए बनाया गया है जिसमें एक इंटरमीडिएट कंपाउंड या इंटरमीडिएट अवस्था बनती है, और इसमें कितने ट्रांजिशन स्टेट आए, दो ट्रांजिशन स्टेट आए, इसलिए दो स्टेप में कंप्लीट हुई। पहले स्टेप में रिएक्टेंट्स ने अपनी एनर्जी बढ़ाई और एनर्जी को बढ़ाकर मैक्सिमम एनर्जी तक जो जो पहुंचेगा, जो जो रिएक्टेंट का मॉलिक्यूल यहाँ तक पहुंचेगा, इसे मैं एक्टिवेशन एनर्जी भी कह सकता हूँ। इस एनर्जी को एक चीज़ और है वो भी लिख लो, इस एनर्जी को जो फर्स्ट ट्रांजिशन स्टेट की एनर्जी है, इस एनर्जी को आप ई टू कह सकते हो, ई टू। और जो ये सेकंड ट्रांजिशन स्टेट की एनर्जी है यहाँ तक, इसे आप कह सकते हो ई थ्री। ठीक है, समझ में आया? मैं एक बार रिपीट कर रहा। एक्स एक्सिस पे तो हमने लिया रेट ऑफ रिएक्शन, अभिक्रिया की दर, और वाई एक्सिस पे हमने लिया potential energy of reactants, products, intermediate, transition state, सबका एनर्जी यहाँ है वाई एक्सिस पे। हमने पहले तीन स्लेब बनाए, तीन लेवल बनाए एनर्जी के, रिएक्टेंट्स से थोड़ा सा ऊपर इंटरमीडिएट, उससे नीचे प्रोडक्ट, इन दोनों से भी नीचे आना चाहिए, इससे तो नीचे दिख ही रहा, इससे भी नीचे होना चाहिए प्रोडक्ट का लेवल एनर्जी का। ठीक है, नॉर्मली ऐसा ही होता है कि रिएक्टेंट्स प्रोडक्ट में इसलिए बदलते हैं क्योंकि एनर्जी घट जाती है और एनर्जी घटने से स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। अब ये रिएक्टेंट है हमारा, यहाँ फर्स्ट ट्रांजिशन स्टेट में रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल, जिस जिस मॉलिक्यूल में इतनी हिम्मत है कि यहाँ तक पहुँच सके फर्स्ट एक्टिवेशन एनर्जी तक या फर्स्ट ट्रांजिशन स्टेट तक, प्रथम संक्रमण अवस्था तक, वो मॉलिक्यूल टक्कर मार के प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा।
प्रोडक्ट का मतलब यहाँ इंटरमीडिएट कंपाउंड में, और इंटरमीडिएट कंपाउंड एकदम एनर्जी गिर गई नीचे। अब ये इंटरमीडिएट कंपाउंड के बारे में मान लो यहाँ से मॉलिक्यूल्स यहाँ पहुँच गए, यानी इंटरमीडिएट कंपाउंड में कन्वर्ट हो गया हमारा रिएक्टेंट्स। अब यूँ बताऊँ, यहाँ से वहाँ तक चढ़ना तो बहुत मुसीबत है, यहाँ से एनर्जी यहाँ तक बढ़ाना तो फिर भी आसान था, पर इंटरमीडिएट कंपाउंड का वहाँ तक एनर्जी बढ़ाना तो बहुत मुसीबत है। तो बताओ इंटरमीडिएट कंपाउंड स्टेबल है या नहीं? ऐसा इंटरमीडिएट कंपाउंड जिसमें फर्स्ट ट्रांजिशन स्टेट तो कम एनर्जी वाला हो और सेकंड ट्रांजिशन स्टेट हो ज़्यादा एनर्जी वाला, तो वो रिएक्टेंट्स के मॉलिक्यूल फर्स्ट ट्रांजिशन स्टेट को तो पार कर जाते हैं, क्योंकि ये ज़्यादा बड़ा पहाड़ नहीं है, इसे चढ़ना आसान है। पर जब वे मॉलिक्यूल रिएक्टेंट्स के यहाँ पहुँचेंगे ना इंटरमीडिएट कंपाउंड में, तो यहाँ से वहाँ तक चढ़ना बहुत मुसीबत होगा इनके लिए, जैसे एवरेस्ट पे चढ़ना हो। और जब यहाँ से वहाँ तक चढ़ना मुसीबत होगा तो इसका मतलब इंटरमीडिएट कंपाउंड में स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि उसे पता कि सामने एवरेस्ट चढ़नी मुझे और मैं चढ़ नहीं पाने का, इतना ऊपर है। तो इसलिए इंटरमीडिएट कंपाउंड ऐसी स्थिति में स्टेबल होता है बहुत ज़्यादा, और स्टेबल है तो अपनी अवस्था बनाए रखता है रिएक्शन मिक्सचर में, और आप इसे सेपरेट कर सकते हो, अलग निकाल के रख सकते हो। लो जी ये है इंटरमीडिएट कंपाउंड, देख लो इसे आप, ठीक है। पर यदि इन्होंने कुछ मॉलिक्यूल्स ने एनर्जी बढ़ा ली, वहाँ तक पहुँच गए सेकंड ट्रांजिशन स्टेट तक, तो प्रोडक्ट बन जाएगा। अब यहाँ एक बात समझने वाली है, बात ये समझने वाली है कि इस रिएक्शन में कितने स्टेप हैं <coughs> कितने स्टेप हैं? दो। एक स्टेप में तो ये है और दूसरे स्टेप में ये है। तो यहाँ आप लिख लेना इस बात को नोट में, यहाँ इस बात को आप लिख लेना, यहाँ लिख लेना कहीं भी, ठीक है। आप तो नीचे लिख लेना, मुझे इस डायग्राम के बारे में और समझाना इसलिए मैं साइड में लिख रहा हूँ, आप इसके नीचे लिखना। इस रिएक्शन में, इस रिएक्शन में कितने स्टेप होते हैं? दो स्टेप। एग्जाम में पूछा जा सकता है कि दो स्टेप वाली जो रिएक्शन होगी ऑर्गेनिक, उसका एनर्जी डायग्राम कैसा होगा, तो ऐसा होगा, दो स्टेप हैं दिखाई दे रहे हैं, एक स्टेप में ये और दूसरा स्टेप ये, ठीक है। इसमें ट्रांजिशन स्टेट कितनी बन रही? दो। आप इस बात को भी लिख सकते हो, इसलिए इसमें दो ट्रांजिशन स्टेट बनती हैं।
ठीक है, यहाँ लिखना चाहो तो एक वर्ड आप लिख सकते हो, चूंकि इस रिएक्शन में दो स्टेप होते हैं इसलिए इसमें दो ट्रांजिशन स्टेट बनती हैं। ठीक है, अच्छा एक पॉइंट और है, यदि आप रेट ऑफ रिएक्शन निकालना चाह रहे हैं ना, रेट ऑफ रिएक्शन आर, तो ध्यान से समझना, एक तो रिएक्टेंट्स की एनर्जी देखो कितनी है ई वन, और दोनों ट्रांजिशन स्टेट में यूँ देखो कौन सी ट्रांजिशन स्टेट की एनर्जी ज़्यादा है, सेकंड की ज़्यादा है। तो जो तो क्या होगा, हमारी जो रिएक्टेंट्स की एनर्जी है और जो दोनों ट्रांजिशन स्टेट में जो हाई एनर्जी वाली ट्रांजिशन स्टेट है उसकी एनर्जी है ई थ्री, इन दोनों का जो एनर्जी डिफरेंस होता है ना उसके ऊपर डिपेंड करता है E one difference E three. ये जो बात मैंने बताई ना आपको, बहुत काम की बात है, बहुत ज़्यादा काम की, ध्यान रखना। क्या बताया आपको, बताया है कि किसी भी दो स्टेप वाली रिएक्शन का रेट यदि आपको देखना है किस चीज़ पर डिपेंड करता है, तो रिएक्टेंट्स का एनर्जी और दोनों ट्रांजिशन स्टेट में से जिस ट्रांजिशन स्टेट का एनर्जी ज़्यादा है, यहाँ ई टू से तो ज़्यादा ई थ्री का है, तो इस एनर्जी और इस एनर्जी का जो डिफरेंस होगा वो डिफरेंस जितना ज़्यादा होगा वो रिएक्शन का स्पीड उसके ऊपर डिपेंड करेगा। ठीक है, मतलब यहाँ, यहाँ इसका मतलब डिपेंड करेगा है। चलो मैं लिख देता हूँ, वैसे ही कभी आप कंफ्यूज हो जाओ, कभी इसे आप डायरेक्टली प्रोपोर्शनली मान के चल रहे हो। ठीक है, मैं इस बात को लिख देता हूँ, rate of reaction E one difference E three पर डिपेंड करता है, डिपेंड करता है।
मतलब रेट ऑफ रिएक्शन इन इस एनर्जी और इस एनर्जी के डिफरेंस पर डिपेंड करता है। कैसे डिपेंड करता है मैं बताऊं, रियलिटी क्या है। रियलिटी ये है कि ये डिफरेंस जितना ज़्यादा होगा ना, रिएक्शन का स्पीड उतना कम होगा। कैसे होगा भाई? हम यूँ सोच रहे हैं कि जो मॉलिक्यूल इस बैरियर को पार कर जाएगा वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। नहीं, रिएक्टेंट का जो मॉलिक्यूल इस बैरियर को पार कर जाएगा वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं होगा। ये तो प्राइमरी टेस्ट है, असली टेस्ट तो ये है, ठीक है। जैसे मेंस और एडवांस का टेस्ट होता है, टेट और सुपर टेट का टेस्ट होता है। तो खाली इस टेस्ट को पास करना जरूरी नहीं है, टेस्ट को जिसने इसे पास कर लिया ना, यानी जो इस लेवल तक पहुंच गया वो ही प्रोडक्ट में कन्वर्ट होगा। यानी रिएक्टेंट्स के वे मॉलिक्यूल देखे जाएंगे जो यहाँ तक अपनी एनर्जी बढ़ा लेंगे। अब बताओ, यदि इसका E1 और E3, यदि E1 और E3, E1 और E3 energy difference कम कर दिया जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल प्रोडक्ट में कन्वर्ट होंगे, होंगे ना कन्वर्ट, तो रिएक्शन का स्पीड ऑटोमेटिकली फास्ट हो जाएगा। और यदि E1 और E3 का एनर्जी डिफरेंस बहुत ज़्यादा हो, जैसा कि यहाँ दिखाई दे रहा कितना डिफरेंस है, तो प्रोडक्ट में कन्वर्ट होना मुश्किल हो जाएगा मॉलिक्यूल्स का, ठीक है। तो ये बातें आपको इसमें सीखनी है। अब दो तरह के एनर्जी डायग्राम मैं फटाफट आपको सिखाऊंगा जो एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं। जल्दी से पॉज करके लिखो आप, पहले लिख लिया बेटे? ठीक है। <clears throat> देखो, एक तो एनर्जी डायग्राम पूछा जाता है, लिख लो आप हेडिंग, दो स्टेप्स वाली, दो स्टेप्स वाली, दो स्टेप्स वाली तथा लेस स्टेबल इंटरमीडिएट कंपाउंड वाली, मतलब रिएक्शन दो स्टेप में होनी चाहिए और जो इंटरमीडिएट कंपाउंड बन रहा वो भी कैसा होना चाहिए, कम स्टेबल होना चाहिए, ठीक है। रिएक्शन के लिए, रिएक्शन के लिए एनर्जी डायग्राम, समझ लो ध्यान से क्या लिखा है, मतलब हम यहाँ क्या सीखने जा रहे हैं। हम ऐसा एनर्जी डायग्राम बनाएंगे जिसमें रिएक्शन दो स्टेप में तो कंप्लीट होती हो और उसका जो इंटरमीडिएट कंपाउंड है वो लेस स्टेबल है, यानी लो स्टेबल है, ठीक है, कम स्थायी है। तो ऐसा एनर्जी डायग्राम बनाने के लिए सबसे पहला हमारा काम वही होता है कि हमें सबसे पहले दो एक्सेस बनाने हैं। एक एक्सेस तो ये बना दिया हमने वाई, और एक एक्सेस ये बना दिया हमने एक्स, ये बना दिए दो एक्सेस, ठीक है। और अब आपको पता है कि हमने यहाँ तो लिया होगा पोटेंशियल एनर्जी, यहाँ तो हमने पोटेंशियल एनर्जी लिया होगा और यहाँ लिया होगा रेट ऑफ रिएक्शन या फिर टाइम भी आप ले सकते हो। क्लियर बात। अगली बात, हमें बनाने हैं तीन लेवल। हमें लेस स्टेबल इंटरमीडिएट कंपाउंड बनाना है। तीनों लेवल बिल्कुल ऐसे ही बनाने। एक लेवल तो हमने बनाया ये, ये बनाया हमने लेवल किसका, रिएक्टेंट्स का, और रिएक्टेंट्स से थोड़ा सा ऊपर बनाना है हमें इंटरमीडिएट का, और इंटरमीडिएट और रिएक्टेंट्स से नीचे बनाना है लेवल प्रोडक्ट का। बस ये तो लेवल इस तरह बनेंगे, ठीक है। आप लिख लो इन पे। ये लेवल जो हमने बनाया ये तो है रिएक्टेंट का या रिएक्टेंट्स का, और ये इंटरमीडिएट कंपाउंड का है, इंटरमीडिएट कंपाउंड का, और ये किसका लेवल है, एनर्जी लेवल किसका है, प्रोडक्ट का। ये तीन लेवल तो आपको इसी सीक्वेंस में बनाने हैं। अब आपको कैसा है हमारा लेस स्टेबल इंटरमीडिएट है। अब हमें क्या करना है, एक बना लेस स्टेबल इंटरमीडिएट, तो पहला लेवल मैं ऊपर बनाऊंगा, देखो आपको पता चल जाएगा लेस स्टेबल इंटरमीडिएट कैसा होता है। पहला लेवल यहाँ बना दिया मैंने, पहला लेवल ऊपर बना रहे हम, ये बना दिया पहला लेवल, ठीक है। और दूसरा लेवल मैं थोड़ा नीचे बनाऊंगा, देखो मतलब ये पहली ट्रांजिशन स्टेट का लेवल है और ये दूसरी ट्रांजिशन स्टेट का लेवल हमने बना दिया यहाँ। अब देखो ध्यान से, यहाँ भी नहीं बनाते, थोड़ा और नीचे बनाते हैं जिससे अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा आपको। यहाँ बनाते हैं इसे यहाँ। अब देखो जो ऊपर लेवल बनाया है, एनर्जी मैं लिखता हूँ, यहाँ एनर्जी ई वन है रिएक्टेंट्स की, और ये जो दूसरी ट्रांजिशन स्टेट है ना, इसकी एनर्जी मैं ई थ्री लिखूंगा, और ये पहली ट्रांजिशन स्टेट है, इसकी एनर्जी ई वन। मतलब समझ जाओ आप कि इस पॉइंट को ध्यान रखना है। यहाँ लिख रहा मैं फर्स्ट, फर्स्ट transition, first transition state, ठीक है, फर्स्ट ट्रांजिशन स्टेट है। और ये क्या है, ये वाली, ये है सेकंड ट्रांजिशन स्टेट, द्वितीय संक्रमण अवस्था। अब समझना पड़ेगा ध्यान से, बिल्कुल एकदम ध्यान से समझना। <clears throat> आप अपने आप कहोगे कि हाँ सर आप बिल्कुल सही बता रहे हैं कि लेस स्टेबल इंटरमीडिएट कंपाउंड है, कम स्थायी मध्यवर्ती यौगिक। यहाँ से रिएक्टेंट्स के मॉलिक्यूल ने अपनी एनर्जी बढ़ानी शुरू करी और एनर्जी को बढ़ाते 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 यहाँ तक पहुँचे, बहुत एनर्जी बढ़ानी पड़ी और फिर किसमें बदल गए, ये बदल गए प्रोडक्ट में, यानी इंटरमीडिएट कंपाउंड में। और इंटरमीडिएट कंपाउंड में बदलने के बाद इन्हें थोड़ी सी एनर्जी बढ़ानी अपनी और प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएँगे। देखो जरा इस ग्राफ को ध्यान से, इस एनर्जी डायग्राम को जब आप ध्यान से देखोगे तो आपको एक बात समझ में आएगी कि रिएक्टेंट्स के जो मॉलिक्यूल हैं उन्होंने अपनी एनर्जी बढ़ाई एक बहुत ज़्यादा हद तक और बढ़ाकर फर्स्ट ट्रांजिशन स्टेट अटेन करी, जो एक बहुत मुश्किल काम था। और यहाँ से फिर वे किसमें बदले, इंटरमीडिएट कंपाउंड में बदले। इंटरमीडिएट कंपाउंड पूरा लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो इंटरमीडिएट कंपाउंड। और इंटरमीडिएट कंपाउंड से अब उन्हें जो सेकंड ट्रांजिशन स्टेट अटेन करनी है, कितनी आसान है। वहाँ से यदि मैं किसी गोले को लुढ़का दूँ ना, तो वो गोला इतना एनर्जी लेके लुढ़केगा कि अपने आप चढ़ जाएगा यहाँ तो। तो बताओ इंटरमीडिएट कंपाउंड अपनी अवस्था में बने रह सकता है क्या? आप कहोगे नहीं सर, वहाँ से जो गोला लुढ़केगा वो तो सीधा इसे पार कर ही जाएगा। तो इसका मतलब जो भी वहाँ तक पहुँचा और वहाँ से नीचे गिरा वो इस अवस्था में रहना बिल्कुल भी पसंद नहीं करेगा, ना तो वो पसंद करेगा ना तो उसकी मजबूरी होगी इस अवस्था में रहने की। और जब इस अवस्था में रहने की उसकी मजबूरी नहीं है तो वो तो एनर्जी इतनी लेके आया कि अपने आप ही इजीली सेकंड ट्रांजिशन स्टेट को पार कर जाएगा। तो जब सेकंड ट्रांजिशन स्टेट को वहाँ से आने वाला हर एक पार करेगा और प्रोडक्ट में हर एक कन्वर्ट होगा, तो मुझे बताओ इंटरमीडिएट कंपाउंड बना रहेगा क्या कहीं? इंटरमीडिएट कंपाउंड तो नहीं बनने का, इंटरमीडिएट कंपाउंड स्टेबल तो नहीं होने का। और इंटरमीडिएट कंपाउंड स्टेबल नहीं होने का तो ध्यान रखना ऐसा ग्राफ, ऐसा एनर्जी डायग्राम आपको बना के आना है एग्जाम में। कब आना है बना के? जब ऐसा क्वेश्चन आए कि रिएक्शन आपकी ऑर्गेनिक रिएक्शन दो स्टेप में कंप्लीट होने वाली है और लेस स्टेबल इंटरमीडिएट कंपाउंड है, तो उसका एनर्जी डायग्राम ऐसा बनेगा। जल्दी से पॉज करके लिखो आप। अच्छा एक बात और बताता हूँ, <clears throat> यदि आपको कोई पूछता है ना इसमें, मान लो किसी ने आपको पूछ लिया कि आप हमें ये बताओ कि इस रिएक्शन का रेट, इस रिएक्शन का रेट, रेट कौन-कौन सी एनर्जी पर डिपेंड करेगा, तो किस पर डिपेंड करेगा रेट ऑफ रिएक्शन, बताना जरा। क्या E1 और E3 के एनर्जी डिफरेंस पर डिपेंड करेगा? नहीं, रिएक्शन का रेट E1 और E, सॉरी E3, इसे क्या लिखना चाहिए था, E1, इसे E2 लिखना चाहिए था, E2। एक मिनट सही कर देता हूँ, सही कर देता हूँ, इसे लिखना चाहिए था E2, यहाँ लिखना चाहिए था हमें <clears throat> E1 है, E2 है और ये है E3। अब हो गया ना सही। तो मुझे यूँ बताओ कि इस रिएक्शन का जो रेट है वो किसके ऊपर डिपेंड करेगा, E1 और E3 के एनर्जी डिफरेंस पर या E1 और E2 के? तो आपको देखना है कि दोनों ट्रांजिशन स्टेट में से कौन सी ट्रांजिशन स्टेट ज़्यादा ऊपर है, ज़्यादा वैल्यू किसकी है, किसकी है। तो E1 माइनस E2 यानी E1 डिफरेंस E2, इसकी वैल्यू जितनी ज़्यादा होगी ना, ये डिफरेंस जितना ज़्यादा होगा, रिएक्शन का स्पीड उतना कम होगा। ठीक है, अब पॉज करके लिखो जल्दी से आप। लिख लिया बेटे? ठीक है, ठीक है। देखो नेक्स्ट हेडिंग, अब हमें हेडिंग लिखनी है। एक और एनर्जी डायग्राम हमारे कोर्स में है, हेडिंग लिखो, दो स्टेप्स वाली रिएक्शन में highly stable intermediate, highly stable intermediate compound के लिए, हाईली स्टेबल इंटरमीडिएट कंपाउंड के लिए एनर्जी डायग्राम।
ये हेडिंग है हमारी। अब आपके समझ में आ रहा होगा कि आप जो कंपाउंड है उसे हाईली स्टेबल कैसे करोगे। <clears throat> देखो ये हमारे पास एक एक्सिस है वाई एक्सिस, और ये हमारे पास है एक दूसरा एक्सिस एक्स एक्सिस, ठीक है। एक्स एक्सिस को थोड़ा सही बनाता हूँ, देखना अब जरा सही है क्या, ठीक है, अब ठीक है। अब देखो इसमें जो है आपको लेने हैं लेवल, इसमें लेवल लो आप, कितने लेवल लो, पहला लेवल तो लो रिएक्टेंट्स का, फिर इससे थोड़ा सा ऊपर लो, इससे ऊपर किसका लेवल लेना है, इंटरमीडिएट का, और इन दोनों से नीचे लेना है प्रोडक्ट का। दिखाए थे, पता है आपको ये लेवल कौन सा है, ये रिएक्टेंट्स का है, रिएक्टेंट लिख लो, और ये है इंटरमीडिएट का, इंटरमीडिएट का लेवल, और ये लेवल है प्रोडक्ट का, एनर्जी लेवल है। जैसे आप इसे लिख सकते हो ई वन, रिएक्टेंट को ई वन लिख दिया करो, इसके और इसके एनर्जी से हमें कोई मतलब नहीं होता यदि हम रेट की बात करें। अब आपको दो लेवल और बनाने हैं यहाँ ट्रांजिशन स्टेट के, हमारा हाईली स्टेबल इंटरमीडिएट बनेगा तो पहला जो ट्रांजिशन स्टेट होगा उसका लेवल नीचा रखना हमें यहाँ, यहाँ ये, और दूसरा जो ट्रांजिशन स्टेट बनेगा उसका लेवल रखना है हाई, ये। तो इसे मैं कहूँगा ई वन के बाद फर्स्ट ट्रांजिशन स्टेट है ई टू और सेकंड ट्रांजिशन स्टेट है तो ई थ्री, कहीं यहाँ बैठेगा ये, पूरा लाइन भी खींच सकते हो आप चाहो तो वहाँ तक, ठीक है। अब आपको बताया कि ये क्या है, ये है first, first transition, first transition state, ठीक है ना। और ये क्या है, ये है सेकंड ट्रांजिशन स्टेट, यानी द्वितीय संक्रमण अवस्था, प्रथम संक्रमण अवस्था। और हाईली स्टेबल है इसलिए मैंने सेकंड वाले को ऊपर लिया, आपको पता होगा कि सेकंड वाले को ऊपर क्यों लिया। देखो रिएक्टेंट्स ने यहाँ से अपना एनर्जी बढ़ाना शुरू करा, एनर्जी बढ़ाते गए बढ़ाते गए, फर्स्ट ट्रांजिशन स्टेट में पहुँच गए और फिर इसमें कन्वर्ट हो गए इंटरमीडिएट में। इंटरमीडिएट में पहुँचने के बाद फिर इन्हें एनर्जी बढ़ाना है, बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ, देखो एवरेस्ट का पहाड़ चढ़ना है जब जाके ये किस में बदलेंगे, प्रोडक्ट में बदलेंगे। देख लो ध्यान से।
<clears throat> इस डायग्राम से आपको स्पष्ट हो रहा होगा कि रिएक्टेंट्स के बहुत ज़्यादा मॉलिक्यूल फर्स्ट ट्रांजिशन स्टेट को अटेन कर लेंगे, यहाँ तक तो कोई भी चढ़ जाएगा। और यहाँ से चढ़ने के बाद यहाँ से जो फिसलता हुआ आएगा ना, जैसे आप फिसलते हो, पता है ना स्लाइड वाले जो झूले होते हैं बच्चों के, उस पर जब ऊपर से चढ़ के यहाँ फिसलोगे तो यहाँ से फिसल के कोई वहाँ चढ़ जाओगे आप, वहाँ तो नहीं आप चढ़ पाने के हो, <laughs> बहुत मुश्किल है। यानी यहाँ से फिसल के ज़्यादा ज़्यादा यहाँ तक चढ़ोगे फिर वहीं गिर जाओगे। इसका मतलब जो हमारा इंटरमीडिएट कंपाउंड है ना, ये इंटरमीडिएट कंपाउंड जो यहाँ पहुँचा, यानी जो इंटरमीडिएट कंपाउंड बना, बड़ा मुश्किल है वो सेकंड ट्रांजिशन स्टेट को अटेन कर सके और फिर प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो सके। इसका मतलब साफ है कि आपका जो इंटरमीडिएट कंपाउंड है वो बहुत ज़्यादा क्या होगा, स्टेबल, बहुत ज़्यादा क्या होगा, स्टेबल होगा, स्थायी होगा बहुत ज़्यादा। और जब बहुत ज़्यादा स्टेबल होगा तो आप इसे पकड़ के सेपरेट कर सकते हो, रिएक्शन मिक्सचर से आप इसे निकाल के अलग रख सकते हो। लो जी, चमचे में यूँ भरा और निकाल दिया, जैसे मम्मी कढ़ाई में से हलवा निकालती हैं, इसे निकालना, लो जी ये आपका इंटरमीडिएट कंपाउंड। भाई इंटरमीडिएट कंपाउंड को तो सेपरेट आप केवल तभी कर सकते हो जब फर्स्ट ट्रांजिशन स्टेट का एनर्जी डाउन हो और सेकंड ट्रांजिशन स्टेट का एनर्जी हाई हो। तो आप इंटरमीडिएट कंपाउंड बेचारा सेकंड ट्रांजिशन स्टेट तक ये मॉलिक्यूल्स पहुंच ही नहीं पाने के, तो ये अवस्था स्थायी होगी, स्टेबल होगा हमारा मध्यवर्ती, और आप इस मध्यवर्ती को उठा के रख सकते हो अलग, सेपरेट कर सकते हो। अच्छा <clears throat> एक बात बताओ मुझे, बहुत अच्छी, मुझे एक बात बताओ कि यदि मैं कहूँ कि मुझे आप बता दो rate of reaction, rate of reaction किसके ऊपर डिपेंड करेगा, डिपेंड करेगा, रेट ऑफ रिएक्शन किसके ऊपर डिपेंड करेगा? यहाँ एनर्जी डिफरेंस कौन सा देखा जाएगा बताओ, E one minus E two, E one और ई टू का एनर्जी डिफरेंस देखा जाएगा या ई वन और ई थ्री का बताओ? आपको सिखाया था कि दोनों ट्रांजिशन स्टेट में से जिसका एनर्जी ज़्यादा हो, सेकंड का है ई थ्री, तो यहाँ होगा ई वन और ई थ्री का डिफरेंस जो है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। ये डिफरेंस का निशान है, यानी बड़े में से छोटा ही घटाना आपका। ऐसा नहीं कभी सोचो कि आपको ई वन में से ई थ्री घटाना, बड़े में से छोटा घटाना, बस ये बात है। ठीक है बेटे, अब लिखो जल्दी से, पोज करके, पोज करके लिखो बेटे जल्दी। लिख लिया? ठीक है। तो बेटे मुझे उम्मीद है कि आज का टॉपिक आपके समझ में आया होगा। बड़ा ही इंटरेस्टिंग और मज़ेदार टॉपिक था। मैं एक बात बताता हूँ, बहुत कम टीचर्स होते हैं जो इस टॉपिक को ढंग से समझाते हैं बच्चों को।
और मैंने अपनी तरफ से पूरा प्रयास किया है कि आप किसी भी केमिकल रिएक्शन या ऑर्गेनिक रिएक्शन में एनर्जी के कंसेप्ट को समझ जाओ कि एनर्जी की इम्पोर्टेंस क्यों होती है, और यदि आपको रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स की एनर्जी पता है तो आप रिएक्शन का नेचर कैसे पता लगाओगे, और कॉलिजन थ्योरी एनर्जी के कंसेप्ट को कैसे क्लियर करती है, और यदि कोई ऐसा रिएक्शन हो जिसमें एक इंटरमीडिएट बनता हो तो वो रिएक्शन दो स्टेप में कंप्लीट होता है और उसका एनर्जी डायग्राम हम कैसे बनाते हैं। जब हमारा इंटरमीडिएट स्टेबल होता है तो एनर्जी डायग्राम कैसे बनेगा, और जब हमारा इंटरमीडिएट अनस्टेबल होता है तो एनर्जी डायग्राम कैसे बनेगा। इन सारी बातों को हमने समझ लिया, ठीक है। इसलिए मैं कहता हूँ कि समझ के पढ़ो और साथ साथ लिखते रहो। एक कहावत है, समझ समझ के समझ को समझो, समझ समझना भी एक समझ है, और समझ समझ के जो ना समझे मेरी समझ में वो ना समझ है। समझे कुछ? नहीं सर, हम तो नहीं समझे। ठीक है, फिर अगला डायलॉग आया, तेरी समझ तो मेरी समझ की समझ से बाहर है। चलो खैर, आप समझने की कोशिश करो और मैं समझाने की कोशिश करूँगा। अगले वीडियो में मिलेंगे। तो thank you very much for watching this video. Okay, bye.